आखिर हमारी कोहनी कहीं अचानक टकराने से हमें करंट क्यों महसूस होता है? चलिए जानते हैं हैरान कर देने वाली वजह। इसी तरह की अमेजिंग इंफॉर्मेशन जानते रहने के लिए मेरे चैनल के साथ हमेशा के लिए जुड़ जाइए। आपने कभी ना कभी महसूस किया ही होगा कि जब भी हमारी कोहनी किसी चीज से टकरा जाती है तो उस समय हमें तेज दर्द होने की बजाय एक करंट या कुछ झंझनाहट जैसा महसूस होता है। बच्चे हो या बड़े, सबने अपने जीवन में इस अनुभव को एक ना एक बार जरूर महसूस किया होगा। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि इसके पीछे क्या वजह है या सिर्फ कोहनी के साथ ही ऐसा क्यों होता है? हमारे शरीर के बाकी अंगों में चोट लगने पर इस तरह का करंट क्यों महसूस नहीं होता? अगर नहीं तो आज मैं आपको इसके पीछे की बेहद खास वजह को बताऊंगी। दरअसल कोहनी की जिस हड्डी के टकराते ही हमें करंट जैसा महसूस होता है उसे आम भाषा में funny bone कहा जाता है। वही मेडिकल साइंस इसे ulnar nerve कहते हैं। यह नर्व हमारी गर्दन, जिसे हम कॉलर बोन के नाम से जानते हैं, कंधे और हाथों से गुजरती हुई कलाई तक जाती है। इसके बाद यह यहाँ से बढ़कर रिंग फिंगर और छोटी उंगली पर समाप्त हो जाती है। फ्रेंड्स, इस नर्व का काम ब्रेन से मिलने वाले मैसेजेस को शरीर के बाकी अंगों तक लाना ले जाना होता है। शरीर के पूरे नर्व्स की तरह ही ulnar nerve का भी ज्यादातर हिस्सा हड्डियों, मज्जा और जोड़ों के बीच सुरक्षित रहता है। लेकिन इस नर्व का कोहनी से गुजरने वाला हिस्सा केवल स्किन और फैट से ढका होता है। ऐसे में जैसे ही कोहनी किसी चीज से टकराती है तो सीधा इस नर्व पर झटका लगता है और हमें करंट जैसा फील होता है। यानी कि जब यह दबाव अचानक से सीधा आपकी नर्व पर पड़ता है तो आपको तेज झंझनाहट या करंट या फिर दर्द ऐसा एक मिला जुला एहसास होता है। ulnar nerve को funny bone कहने के पीछे मेडिकल साइंस में दो खास वजह बताई गई है। पहली ये है कि ulnar nerve हमारी बाह की हड्डी से होकर गुजरती है, जिसे मेडिकल लैंग्वेज में humerus कहा जाता है। humerus शब्द बेसिकली मजेदार से मिलता जुलता है। कुछ लोग मानते हैं कि इसी सिमिलैरिटी की वजह से इसे funny bone कहा गया है। वही इसके अलावा कुछ लोगों का मानना है कि यहाँ चोट लगने पर हंसी, गुस्सा या करंट जैसा फील होता है, बस इसलिए इसे funny bone कहा जाता है। So that is all for today guys, and if you like this video do like, comment, share and subscribe to our YouTube channel, that is Grow With Us. Bye guys.